बॉलिवुट को यारों का यार कहा जाता है पर साथ ही ये भी सच है कि यहां दुश्वनी भी कम नहीं। फिल्मों के शूटिंग के दौरान कलाकार एक दूश्रे के दोस्तों बन जाते हैं पर फिर बहुत ही चल्दी दुश्वनी के मैदान में नज़र आते हैं। ऐसा ही कुछ हमें बॉलिवुट के पहले सूपस्टार राजेश खना और सधी के महनाएक अमिताब बच्चन के बीश देखने को मिला। अब नीता राजेश खना को जैसी लोग प्रियता मिली वैसी आज तक किसी स्टार को नहीं मिली। लड़कियां तो उन पर इस कदर फिदा थी कि उनके लिए खून के लेटर लिखती और उनकी गाड़ी तक को चूमने लग जाती। वैसे यों तो राजेश खना सभी के साथ अच्छा व्यभार रखते थे। लेकिन क्या आप जानते हैं एक समय था जब राजेश खना और अमिताब बच्चन के बीच कड़ी दुश्मनी हो गई थी। नौबत यहां तक आ गई कि दोनों एक दुश्टे का चेहरा तक नहीं देखना जाते थे। इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार किस तरहां राजेश खना और अमिताब बच्चन के बीच खटास पैदा हुई और किस तरह इस खटास ने दोनों के बीच दुश्मनी पैदा कर दी। तो बिना तेर के वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इसके पीछे की वज़े। जिसमें एक राजेश खना भी थे। आखिर में ये टालेंट हंट राजेश खना नहीं जीता। इस तरह उनके लिए बॉलिवुट के दरवाजे खुल गए। साल 1966 में राजेश खना की पहली फिल्म आखरी खत रिलीज हुई थी। लेकिन राजेश को असली काम्याभी साल 1979 में आई फिल्म अराधना से मिली। जो उनकी पहली सूपर हिट फिल्म थी। इस फिल्म ने उन्हें सूपर स्टार बना दिया। 1979 के 1975 के बीच राजेश खनाने लगातार 15 सूपर हिट बंदी। देश फर में उनका ऐसा जादू चला कि उस दौर में पैदा होने वाले ज्यातितर बच्चों के नाम राजेश रखे जाने लगे। देश फर में उनको लेकर ऐसी दिवान गी थी कि पूरा देश उन्हें काका कहके बुलाने लगा। उस दौर में एक कहावत मश्यूर हुई। उन्हें दरचनू अवार्ड मिले। अवार्ड समारो कोई भी हो उसमें काका की बजूत्की की रंगत भरती थी। बताते चले अमिताब बच्चन जिस दौर में फिल्मों में अपनी पहचान बनाने की कोशिच कर रहे थे। उस वक्त राजेश खन्ना सूपर स्टार हुआ करते थे। दोनों की पहली मुलाकात आनन फिल्म के सेक पे हुई जब अमिताब बच्चन को आनन फिल्म के लिए साइंग किया गया तो उनकी खुशी साथ विया आस्मान पे पहुँच गई थी। क्योंकि उन्हें अपने किस्मत पे विश्वास नहीं हो रहा था क्योंने सूपर स्टा अभिनेता अमिताब की भी खूब चर्चाए हुई। बता दे इस दोरान अमिताब ने कुछ खास पहचान नहीं बनाई थी। जिसके चलते वो अपनी पहचान वाले लोगों से अक सर्ताने सुना करते थे। लेकिन जब उन्हें सूपर स्टार राजेश के साथ काम करने का म इस फिल्म में आनंद की मौत के बाद भासकर बैनर जी बने अमिताब के आंसवों ने लाखो लोकों को तो रूला दिया था लेकिन अमिताब बच्चन को इस फिल्म से जो उम्मीद थी वो उन्हें नहीं मिल पाई। दरसल हिंदी फिल्मों में अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि जिस फिल्म में फिल्म का नायक मर जाता है उसे निभाने वाले अमिताब बच्चन को कुछ खास पहचान नहीं मिल पाई थी लेकिन लोगों के बीच वो फेमस जरूर हो गए थे साथी उन्होंने अपनी जबरतस अदाकारी से फिल्मानंद के निर्देशक रिशीकेश मुखर्ची का दिल भी जीत लिया था जिसके चलते उन्होंने बच्चन सहब को अपने अगले दो प्रोजेक्स में साइंग किया जिसमें साल 1972 की फिल्म भावर्ची और साल 1973 में आई फिल्म नमक खराम शामिल है आपको बता दें जहां मताब बच्चन ने बावर्ची के लिए सिर्फ अपनी आवास दी थी वहीं नमक खराम फिल्म के लिए उन्होंने एक बार फिर सूपरस्टार राजेश खना के साथ काम करने का मौका पाये था इस फिल्म में दोनों का किर अकसर जया भादुरी से सेट पे मिलने जाये करते साथी एक साथ घूमने फिरने भी चले जाते लेकिन राजेश खना अपने अलग स्वभाव की वज़े से सेट पे अकसर अमिताब का मजाक उड़ा दिया करते थे जो कि कभी-कभी हद पार भी हो जाये करता इस बात को जया फिल्म इंडाश्ट्री पे राज करेगा और ये बात सोला आने सच हो गई फिल्म नमक हरा में एक तरफ सूपरस्टार राजेश खना थे जो घरीब परिवार से तालूग रखने वाले सोमू का किरदार निभा रहे थे वहीं दूसरी तरफ अमिताब थे जो मिल मालिक के एक तो सबसे ज़्यादा उसी किरदार को सुरहा जाता है इसलिए नमक हरा में भी वो मरने वाले रोल के लिए जित पे अड़ गए उन्होंने फिल्म के डिरेक्टर इशीकेश मुखरजी से दो टूक कह दिया कि फिल्म के अंप में मरने वाला रोल तो वही करेंगे सूपरस्ट इसी नारास्की के चलते अमिताब ने फिर कभी राजेश के साथ काम नहीं किया नमक हराम की स्कुर्प राजेश के मन मताबिक बदल दी गई लेकिन जब फिल्म रीज हुई तो अमिताब के करदार की ज्यादा चर्चा हुई फिल्म समीक शक से लेकर मायनगरी के गल्यारों में अमिताब की रोल की खूप तारीफ हो रही थी जनजीर फिल्म में अमिताब ने अपने रोल से जो गुसा और इंटेंसिटी दिखाई उसे नमक हराम में कहीं ज्यादा बहतर किया गया जो दर्शकों को बहुत पसंद आया बतादे नमक हराम की वो पहली फिल्म थी जिससे फिल्म इंडस्टी में सूपरस्टार की कुरसी राजेश खन्ना से अमिताब की तरफ खिसकनी शुरू हो गई थी इसके बाद अमिताब पच्चन साल 1975 में आई ब्लॉप पास्टा फिल्म दीवार और शोले में शांदार प्रदर्शन करते हुए नजर आए और कड़ी मेहनत करने के बाद उन्हें महनायक का टाइटल हासिल हो गया तो दोस्तों ये थी वो वज़य जिसने सदी के महनायक अमिताब पच्चन और राजेश खन्ना के बीच दिश्मनी पैदा की थी आपको राजेश खन्ना की फिल्म में ज़्यादा अच्छी लगती है या फिर बॉलिवूड के शेंचामिताब की हमें कामन बॉक्स में बताईए और ऐसी दिल्चस बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए